एक सब्सक्राइबर ने में से सवाल किया कि सर मैं अपने पैसे को इन्वेस्ट करना चाहता हूं NPS के अंदर और इस चोटे से कुश्चेन के अंदर काफी सारे और कुश्चेन चुपे वे हैं जिसको हम कवर करेंगे आज के वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं NPS की तो NPS के अंदर अगर हम टेक्स बेनिफिट की बात करें तो तीन तरीके के टेक्स बेनिफिट मिलते हैं Extra का मतलब 1.5 lakh की limit रहती है ATC के अंदर और ATCCD1B यह 1.5 lakh की limit को बढ़ा के 2 lakh की कर देता है तो इसलिए यह interesting aspect रहता है अब सवाल आता है यह मेरे पास 50,000 की अलग investment की duration है या आ गही है या फिर अलग amount है जो मैं invest कर सकता हूँ इस amount को क्या मैं एक बरी में invest कर दूँ या क्या मैं SAP के अंदर invest करूँ लेकिन इस question को answer करने से पहले यह देखते है कि lump sum versus SAP which strategy is better और उसको भी answer करने से पहले यह देखते है कि lump sum versus SAP इनका मतलब क्या है lump sum का अगर हम high level पे मतलब देखे तो lump sum का मतलब है कि एक मुश्तराशी यानि कि एक बारी में पैसे को invest करना SAP का मतलब है systematic investment plan यानि कि एक particular ढंग से आप पैसे को regularly invest कर रहे हैं तो उसको आप बोलेंगे SAP लेकिन अगर आप इसको simplified language में देखे तो SAP is nothing but lump sums at a regular period of time that is what it is और यह lump sum amount जिसको हम बोलते कि काफी बढ़ा amount हो सकता है यह किसी के लिए काफी बढ़ा amount हो लेकिन किसी और के लिए काफी चोटा amount हो example के तोर पे लेकर चलते हैं कि किसी नए पूछा कि मेरे को यह 50,000 पे invest करने है यह मैं यह lump sum की तरह करने है एक बरी मैं करूँ या मैं 4-4,000 रुपे की SIP करके इसको 48,000 रुपीज इन्वेस्ट करूँ मैं over the year वो सकता है कोई और काफी जिन के पास पैसा है वो ये सोचते है कि मेरे पास 50,000 रुपे की तो मैं SIP कर देता हूँ उनके लिए हो सकता है lump sum का amount बने 5,000 रुपे की मैं 5,000 रुपे को lump sum invest करूँ या 50,000 रुपे की मैं SIP करूँ So it is relative, हम lump sum किसे बोलते हैं और हम SIP किसे बोलते हैं It is relative, इसका कोई right and wrong answer नहीं है कि किस amount को हम बोले कि जादा amount है और किस amount को हम बोले छोटा amount है अब आते हैं इस सवाल के उपर की SIP की strategy better है या lump sum की strategy better है अब strategy को decide करने से पहले हमें यह देखने है कि हमारा time horizon कितना है क्या मतलब है इस बात का देखिए मतलब यह है कि अभी हम बैठे हैं 2022 के अंदर अगर आज से आपकी अगर आज आज आपकी date एज जो है वो है 30 years की और आपको मालूम है कि NPS की जो maturity है वो होती है 60 years में यानि कि 30 साल का time frame बचा हुआ है अब से लेके 30 साल के बाद यानि कि 2052 के अंदर market कहा होगी अफोर्स अगर हम invest कर रहे हैं equity related instruments के अंदर तो हम ये expect करके चलते हैं कि market आज से उपर ही होगी तो आज से 30 साल बाद market के अंदर जो भी उतार या जो भी अप आएगा और हम continuously उसके अंदर invest कर रहे हैं तो आज का amount उसके आगे काफी छोटा amount होगा हाँ अगर market down है आपने invest किया तो थोड़ा ज़रूर फड़क पड़ेगा लेकिन अगिस bigger picture के अंदर आज से लेके 2022 के पिचर के अंदर ये amount जादा difference आपके overall portfolio में नहीं लेके आएगा 0.1-0.5% से जादा का variation नहीं लेके आप आएगा इतना tension लेने की ज़रत नहीं है इतना सोचने की ज़रत नहीं है आप पैसे को invest करना चाहते है यहां पर हम देखते है कि यह sensex का of course graph है जो कि मैंने मार्च 2022 तक डाला है कि मार्च 2022 में अगर आप देखते हैं लेकिन इसका answer आपको तब तक नहीं मिलेगा जब तब आगे नहीं जाके देखेंगे कि market और नीचे जा रही है या नहीं जा रही है तो माना हम थोड़ा और आगे गए और हमने देखा कि यहां पर पैसा invest कर देता हूँ यह June 2022 के अंदर market bottom पे आगे थी और मुझे यहां पर पैसा invest कर देना चाहिए यह आपको तब ही पताए कि यह bottom था क्योंकि आपने यह peaks देख नहीं मालूम है कि market और नीचे जाएगी नहीं जाएगी तो मैं कैसे decide कर सकता हो कि यह low bottom आगया market का कि नहीं आ गया है उस case में हम कैसे decide करें कि market down है और मुझे पूरा पैसा invest करना चाहिए तो मेरी personal strategy उस case में रहती है कि 50,000 अगर मुझे डालने है तो मैं उसका portion अभी डाल let's assume मैंने देखा कि जो peak था वहां से market 20% नीचे आ गई है 10% नीचे आ गई है तो मैं अपने total amount जो मुझे invest करना है उसका 20, 25, 30, 40% जो भी मुझे लगेगा ठीक है वो invest कर दूँगा बाकी थोड़ा समय छोड़के रख लूँगा उसको बाकी amount को कुछ time के बाद invest कर कि आपने यहां पर June में अगर पैसा invest करना था और यहां पर कुछ पैसा invest किया उसके बाद अगर market यहां पहुंच गी 60,000 पे तो हमें लगेगा यार हमारी तो opportunity miss हो गई बीच में कहीं पर भी invest करने की इसलिए हमें endless wait नहीं करने चाहिए कि जब market पूरा के पूरा नीचे चल जाएगा या पूरा पूरा ऊपर चल जाएगा हमें पता ही नहीं है कि नीचे क्या है और उपर क्या है सो मेरी ideal strategy रहती है कि आप SIP से करो और लंसम अगर amount आपके पास आ भी गया है लंसम आपको invest करना है उसको भी break करके करो एक बरी में मत करो लेकिन यह सब peace of mind आपको देत market में जबर्दस correction हुए market 40-45% correct हुई है जैसे हुई थी Corona काल के अंदर so I hope this question इस question का आपको answer मिला होगा कि आपको investment कैसे करनी चाहिए जल्दी यह लेके आएंगे एक और सवाल के जवाब को लेके लेकिन तब तक लिए बचाते रहें कमाते रहें because every pisa matters